यार काफ़ी लोगों के ये क्वेश्चन थे कि BSNL ने जो अपने प्लान्स अपडेट कर दिए हैं तो उसमें बेनिफिट्स कम किए हैं, तो क्या उसमें हमको घाटा है या कोई फ़ायदा है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही क्लियर करने वाला हूं कि जो BSNL के प्लान्स में बदलाव हुए हैं तो एग्जैक्टली बदलाव क्या हुए हैं, क्योंकि ना आपको पेटीएम पे देखने को मिलेगा, ना फ्री चार्ज पे, ना मोबीक्विक पे, मतलब थर्ड पार्टी ऐप्स पे तो आपको बिल्कुल प्लान्स देखने को ही नहीं मिलेंगे। मैंने अभी कल एक वीडियो बनाई थी कि आप प्लान्स कहाँ से देख सकते हैं। अगर आपको देखना है कि आप जो है BSNL के जेन्युइन प्लान्स और ओरिजिनल प्लान्स कहाँ से देख सकते हैं, तो ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगी, वो वीडियो आप देख लीजिए और आपको भी पता चल जाएगा कि आप प्लान कहाँ से देख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आपको जो है क्या-क्या बेनिफिट्स मिलते हैं जो प्लान्स जो है मॉडिफाइड किए हैं या जो बदलाव हुए हैं BSNL के प्लान्स में। तो सबसे पहले मैं प्लान बता दूं आपको, जो 49 रुपीज़ का प्लान था जिसमें आपको दो जी बी डेटा मिलता था और 24 दिन की वैलिडिटी मिलती थी, उसमें क्या बदलाव हुआ। तो उसमें बदलाव ये हुआ है कि 49 वाले प्लान में अब आपको सिर्फ एक जी बी डेटा और वैलिडिटी जो है 20 दिन की मिलेगी। और इसमें पहले भी आपको कॉलिंग का बेनिफिट, एसएमएस का बेनिफिट नहीं मिलता था, अभी भी कॉलिंग या एसएमएस का बेनिफिट कोई नहीं मिलेगा। बस ये है दो जी बी डेटा से एक जी बी डेटा कर दिया गया है और 24 दिन से जो है 20 दिन का प्लान कर दिया है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि यार अगर अभी आप नए हैं चैनल पे तो इधर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन आ रहा होगा, उसको दबा लीजिए, क्योंकि ऐसी ही अमेजिंग वीडियोस मैं लाता रहता हूं। अब दूसरे प्लान पे आएंगे तो BSNL का जो दूसरा प्लान है जो है पचहत्तर रुपये का, जिसमें आपको पहले 50 दिन की वैलिडिटी मिलती थी, 100 मिनट्स मिलते थे और कोई भी एसएमएस की सुविधा नहीं मिलती थी। तो अभी आपको 75 रुपीज़ में क्या मिल रहा है, तो अभी आपको 75 रुपीज़ में मिल रहा है 200 मिनट और वैलिडिटी जो है 50 दिन से कम करके सिर्फ 30 दिन कर दी गई है। और बाकी आपको मिनट्स बढ़ा दिए गए हैं, 100 मिनट्स पहले मिलते थे, अब आपको 200 मिनट मिलेंगे। तो मैं जल्दी जल्दी आपको बता दूंगी इनका जो तीसरा प्लान है, तीसरा प्लान है 94 रुपीज़ का। पहले आपको मिलता था 100 मिनट्स, तीन जी बी डेटा पूरे 75 दिन के लिए, लेकिन अभी जो आपको मिल रहा है, मिल रहा है 200 मिनट, तीन जी बी डेटा, लेकिन 45 दिनों के लिए। अगला जो प्लान है वो 106 यानी एक सौ छह रुपये का है, काफ़ी पॉपुलर प्लान है। इसमें जो आपको पहले बेनिफिट मिलता था, पहले बेनिफिट आपको मिलता था 100 मिनट 84 दिन के लिए और तीन जी बी डेटा, लेकिन अभी जो मिल रहा है आपको 200 मिनट तीन जी बी डेटा, लेकिन वैलिडिटी इसकी जो है 50 दिन कर दी गई है, 84 दिन से हटा के। अगला जो प्लान निकल के आ रहा है, अगला प्लान है वन नाइन्टी सेवन रुपीज़ का। उसमें आपको पहले बेनिफिट्स मिलते थे अनलिमिटेड कॉलिंग, दो G B data per day पूरे 18 दिनों के लिए, और अभी भी मिलता है आपको अनलिमिटेड कॉलिंग, दो जी बी डेटा पूरे 18 दिनों के लिए। लेकिन इसमें जो सिम की वैलिडिटी होती थी पहले आपको मिलती थी पूरे 150 दिन, लेकिन अभी जो आपको मिलेगी वो सिर्फ 100 दिन रहेगी। यानी आप प्लान तो आपका 18 दिन ही वर्क करेगा, बाकी आप इनकमिंग जो है पूरे 150 दिन ले सकते थे, लेकिन अभी जो है आपका सिम पूरे 100 दिन ही एक्टिव रहेगा, 50 दिन इसमें से कम कर दिए गए हैं।
तो अगला जो प्लान निकल के आता है वो निकल के आता है थ्री नाइन्टी सेवन रुपीज़ का। इसमें जो आपको पहले बेनिफिट मिलता था वो दो जी बी डेटा, ये साठ दिन का प्लान था, अनलिमिटेड कॉलिंग और एस एम एस की सुविधा इसमें आपको मिलती थी। लेकिन अभी जो है आपको दो G B data, unlimited call, वो बिल्कुल प्लान सेम है जैसा पहले मिलता था, लेकिन आपको जो है वैलिडिटी कम कर दी गई है। यानी आपका सिम पूरे तीन सौ दिन तक वैलिड रहता था, लेकिन अभी जो वैलिड रहेगा वो दो सौ दिन तक, यानी साठ दिन आप यूज़ कर लेंगे। उसके बाद अगर आप पहले recharge नहीं कराते थे तो पूरा तीन सौ दिन आप इनकमिंग ले सकते थे, लेकिन अभी जैसे ही आपके साठ दिन पूरे होंगे और आप सिर्फ दो सौ दिन तक और जो है इनकमिंग ले सकते हैं, सौ दिन पूरे पूरे इसमें से कम कर दिए गए हैं। तो घुमा फिरा के देखा जाए तो ज़्यादा कुछ कम नहीं हुआ, बस सिर्फ BSNL ने वैलिडिटी जो है कम की है। वो इस वजह से की है कि जितने भी इनके यूज़र हैं वो recharge टाइम टाइम पे डलवाते रहें। तो यार अभी भी BSNL के प्लान्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। तो अगर आपको भी लगता है कि BSNL के प्लान्स अच्छे हैं तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपको लगता है BSNL के प्लान्स अच्छे नहीं हैं और उसको सुधार करना चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करो और अपनी राय दो कि आपको क्या कहना है और आपकी क्या डिमांड है BSNL से। तो उस पर मैं एक और वीडियो लाऊंगा। आई होप आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करना फिर से बोल रहा हूँ ना भूलना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।